हम म्यूचुअल फंड्स में निवेश अक्सर दो लोगों पर भरोसा करके करते हैं। पहला एएमसी यानी म्यूचुअल फंड हाउस और दूसरा फंड मैनेजर। जैसे म्यूचुअल फंड्स में निवेशक लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं, वहीं fund managers भी ऐसी स्ट्रैटेजीज फॉलो करते हैं जिससे लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टर्स की वेल्थ क्रिएशन हो। Mutual fund investors पिछले एक या दो साल के रिटर्न्स देखकर स्कीम में इन्वेस्ट कर देते हैं और फिर उन्हें लाभ नहीं होता। इन्वेस्ट करने से पहले ज़रूरी है फंड मैनेजमेंट प्रोसेस की कंसिस्टेंसी और देखा जाए कितने सालों तक इस म्यूचुअल फंड स्कीम ने अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। इस वीडियो में हम कंसिस्टेंसी दर्शाती SBI mutual fund की एक ऐसी स्कीम के बारे में बात करेंगे जिसने किया है अपने इन्वेस्टर्स का वेल्थ क्रिएशन। नमस्कार, मैं हूं मनीष तनेजा और आप देख रहे हैं ZFunds. ZFunds जहां अब आप ले सकते हैं लोन। जी हां, loan against your mutual funds units. कहीं से भी कभी भी की हो आपने म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट्स, उन इन्वेस्टमेंट्स को कोलैटरल रखकर आप ले सकते हैं लोन। कहां? ZFunds app पे। अधिक जानकारी के लिए आज ही ZFunds app डाउनलोड करें और बात करें अपने जेड फंड एक्सपर्ट से। इस वीडियो में हम बात करेंगे SBI mutual fund की scheme SBI consumption opportunities fund की। SBI consumption opportunities fund की डिटेल्स जानने से पहले आपको ये जानना जरूरी है कि ये कंजम्पशन होता क्या है। हर व्यक्ति के जीवन में दो चीजें होती हैं, एक मौजूदा जरूरतें और दूसरा उसकी इच्छाएं। मौजूदा जरूरतों में रोजमर्रा की खाने पीने से जुड़ी चीजें आती हैं, वहीं इंसान अपनी इच्छाओं के जरिए अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करने की कोशिश करता है, जैसे एक बड़ी कार खरीदना या फिर एक नया टू व्हीलर खरीदना। व्यक्ति की मौजूदा ज़रूरतों से जुड़ा है सेक्टर FMCG का, और वहीं उसकी इच्छाओं को पूरी करने वाले सेक्टर्स जैसे ऑटोमोबाइल्स, टेलीकम्युनिकेशन जब FMCG से जुड़ जाते हैं तो इस पोर्टफोलियो को एक कंजम्पशन पोर्टफोलियो कहा जाता है, क्योंकि कंजम्पशन में ना केवल FMCG बल्कि technology, ऑटोमोबाइल्स और कंज्यूमर स्टेपल्स भी आ जाते हैं। जैसे जैसे व्यक्ति की आय बढ़ती है, या तो वो इन्वेस्ट करता है या उसे अपनी इच्छाओं पे खर्च करता है। अगर हम ज़्यादा खर्च करेंगे तो कंजम्पशन से जुड़ी कंपनियों को फ़ायदा होगा, और अगर कंजम्पशन से जुड़ी कंपनियों में इन्वेस्ट करना है तो consumption themed mutual fund scheme एक बेहतरीन ऑप्शन है। आइए अब बात करते हैं SBI consumption opportunities fund के बारे में। इस म्यूचुअल फंड स्कीम का एनएफओ आया था जुलाई 1999 में। जी हाँ, इस स्कीम का 25 सालों से भी लंबा ट्रैक रिकॉर्ड है, और क्योंकि ये एक थीमेटिक mutual fund स्कीम है और ये pure equity mutual fund scheme है, ये एक वेरी हाई रिस्क कैटेगरी की म्यूचुअल फंड स्कीम है। ये एक open ended mutual fund scheme है। जी हाँ, इसमें आप कभी भी पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं और कभी भी यहाँ से पैसा निकाल सकते हैं। आप लमसम भी कर सकते हैं और SIP भी कर सकते हैं। इस म्यूचुअल फंड स्कीम का AUM तकरीबन इकतीस सौ करोड़, थर्टी वन हंड्रेड करोड़ है। आप इस म्यूचुअल फंड स्कीम में लमसम पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर कर अपनी इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं और SIP के लिए आपकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट होगी पाँच सौ रुपये। SBI consumption opportunities fund ने अपने इन्वेस्टर्स को पिछले एक साल में 45% का रिटर्न दिया है, पिछले तीन सालों में 27 परसेंट का एनुअल रिटर्न दिया है और पिछले पाँच सालों में 25 परसेंट का एनुअल रिटर्न दिया है। बात करें इसके इंसेप्शन से रिटर्न की तो इस फंड ने अपने एनएफओ इन्वेस्टर्स को लगभग 16 परसेंट का सालाना रिटर्न दिया है। इस म्यूचुअल फंड स्कीम का बेंचमार्क है Nifty India consumption total return index. इस इंडेक्स ने पिछले एक साल में 52 परसेंट का रिटर्न दिया है और पिछले तीन और पिछले पाँच सालों में बाईस परसेंट से अधिक का सालाना रिटर्न दिया है। हम अगर दोनों के रिटर्न्स को कंपेयर करें तो पाएंगे कि पिछले एक साल में इस स्कीम ने अपने बेंचमार्क को अंडर परफॉर्म किया है, पर तीन और पाँच साल के इन्वेस्टमेंट होराइजन में इस स्कीम ने अपने बेंचमार्क को आउट परफॉर्म किया है। बात करें स्कीम के asset allocation की तो स्कीम का इक्विटी एलोकेशन है 97.15 परसेंट और बाकी पैसा fund managers रखे हुए हैं कैश में। स्कीम का 39.65 परसेंट एलोकेशन है लार्ज कैप में, मिड कैप्स में है 36.92 परसेंट और स्मॉल कैप में 23.43 परसेंट एलोकेशन है। SBI mutual fund के फंड मैनेजमेंट प्रोसेस के बारे में अधिक जानकारी के लिए इस म्यूचुअल फंड हाउस की बनाई गई दूसरी स्कीम्स पे हमारा वीडियो जरूर देखें। ये वीडियोस आप पाएंगे इस वीडियो के एंड में। SBI consumption opportunities fund के fund managers लगभग 50 स्टॉक्स का एक कॉन्सेंट्रेटेड पोर्टफोलियो बनाए हुए हैं। इनमें टॉप 10 स्टॉक्स में 37.75 परसेंट एलोकेशन है और टॉप 5 स्टॉक्स में 22.62 परसेंट का एलोकेशन है। वहीं टॉप 3 सेक्टर्स में 70.16 परसेंट का एलोकेशन है। इस फंड में कुल 5 सेक्टर्स हैं। सेक्टर्स हैं consumer discretionary, consumer staples, industrials, technology और मटेरियल्स। इस फंड ने सबसे ज़्यादा पैसा कंज्यूमर discretionary में एलोकेट किया हुआ है। इस सेक्टर में इसका एलोकेशन 49.55 परसेंट है। स्कीम के टॉप 5 स्टॉक्स हैं Ganesha Ecosphere, Bharti Airtel, Jubilant FoodWorks, United Breweries और हिंदुस्तान यूनिलीवर। स्कीम का बीटा है 0.65 परसेंट। बीटा यानी कितना वॉलेटाइल है ये फंड। अगर किसी म्यूचुअल फंड स्कीम का बीटा एक से कम होता है यानी वो बाजार से कम वॉलेटाइल है, तो SBI consumption fund broader market से कम वॉलेटाइल है। SBI consumption fund हालांकि है तो SBI mutual fund की स्कीम, पर यह एक थीमेटिक स्कीम है। जैसा कि मैंने पहले बताया, ये वेरी हाई रिस्क कैटेगरी की स्कीम है। कितना एक्सपोजर हो स्कीम में आपका, करें लमसम या करें SIP, जानने के लिए आज ही ZFunds app डाउनलोड करें और बात करें अपने जेड फंड एक्सपर्ट से। ZFunds, जहां है आपकी इन्वेस्टमेंट्स सही और आसान।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.